हाय दोस्तों, Sai is here back with another interesting and most important video. And ये है मेरे पास Xiaomi Mi A1 जो कि कुछ सात आठ साल पहले रिलीज हुआ था और इसमें था एंड्रॉइड 9, जैसे कि आप देख सकते हो पाई वर्जन है। तो आज हम इसमें latest Android 16 custom ROM install करने वाले हैं। यहाँ पर जो है मैं सारी चीजें बेसिक से स्टार्ट करूंगा एडवांस तक। मतलब यहाँ पर सबसे पहले हम bootloader unlock करेंगे, कस्टम रिकवरी डालेंगे, उसके बाद हम रोम को फ्लैश करेंगे। तो यहाँ पर पूरा स्टेप बाय स्टेप गाइड होगा, विदाउट पीसी होगा। यहाँ पर आपको मैं ये भी चीजें बताऊंगा कहाँ से फाइल्स डाउनलोड करनी है, आगे जाके आप कोई रोम खुद से फ्लैश करना चाहते हो, चेंज करना चाहते हो तो वो कैसे करोगे। बिल्कुल एक नूब बंदा भी यहाँ पर एडवांस बंदा बन जाएगा। तो वीडियो के एंड तक के बने रहना। यहाँ पर ये जो है ना फोन थोड़ा प्रोजेक्ट ट्रेबल के कंसेप्ट के साथ आएगा तो थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है, तो आपको थोड़ा समझना पड़ेगा। तो वीडियो को पूरा एंड तक के बिना स्किप करे देखना है, ठीक है। अगर आपने स्किप करा तो आपको समझ नहीं पाओगे, फ्लैशिंग गाइड में दिक्कत होगी और आपका फोन बूट नहीं करेगा। तो बहुत सारे इश्यूज आपको फेस करने को मिल सकते हैं। तो अगर आप मेरे गाइड को बिल्कुल प्रॉपरली फॉलो करोगे तो कोई भी इशू नहीं होगा। तो चलो, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के रखना, और भी यहाँ पर काफी खतरनाक अपडेट्स मिलती रहेंगी। तो चलो without any wasting of time let's begin. तो चलो गाइज यहाँ पर हम प्रोसेस में आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर आपको एक चैनल ज्वाइन कर लेना है टेलीग्राम का। टेलीग्राम पे अपना अकाउंट बना लो, नंबर डाल के लॉगिन कर लो। उसके बाद ये वाला चैनल आपको जो है सब्सक्राइब करना है, मतलब ज्वाइन कर लेना है। इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा। यहाँ पर एक्चुअली आपको जो Mi A1 है उसके सारे लेटेस्ट कर्नल रिकवरीज रोम्स के अपडेट्स मिलते हैं। तो यहाँ पर जो रोम मैं अभी फ्लैश करने जा रहा हूँ एज ए एग्जाम्पल, आप कोई भी फ्लैश कर सकते हो। मैं यहाँ पर Android 16 डर्फी टोएस्ट जो कि लेटेस्ट है उसको मैं फ्लैश करने जा रहा हूँ। तो यहाँ पर फ्लैशिंग गाइड मेंशन रहेगा, आपको फ्लैशिंग गाइड रीड करना है, मतलब पढ़ लेना है कि क्या यहाँ पर फाइल्स लगी हैं, क्या है, यहीं पे लिखा रहता है सब। बट फर्स्ट टाइम यूजर हो, मतलब आप फर्स्ट टाइम करने जा रहे हो तो ये फ्लैशिंग गाइड आपको फॉलो नहीं करनी है। आप एडवांस हो जाओगे उसके बाद ये फ्लैशिंग गाइड करनी है। अगर आप फर्स्ट टाइम यूजर हो, मतलब अभी पहले ही bootloader unlock करोगे, सब कुछ आप फर्स्ट टाइम करने जा रहे हो, तो आपको मेरा फ्लैशिंग गाइड मैं अभी जो बताऊंगा उसी को फ्लैश करना, वरना आपका फोन बूट नहीं करेगा, याद रखना ये बात। उसके बाद आप अपना Xiaomi Mi A1 लो, उसके बाद अबाउट फोन में आना है आपको, और उसके बाद यहाँ पे अबाउट फोन के अंदर आना है। यहाँ पर आने के बाद आपको नीचे बिल्ड नंबर दिखाई देगा, इस पे six to seven times tap करना है कंटिन्यूअसली, जब तक ये नहीं बोलेगा you are now a developer. जैसे ये बोलेगा you are now a developer, इसका मतलब आप डेवलपर हो चुके हो, ठीक है। उसके बाद डेवलपर ऑप्शन ऑन होगा, डेवलपर ऑप्शन के अंदर जाना है, यहाँ पर कुछ टॉगल्स ऑन करनी है, OEM unlocking toggle, फिर USB debugging toggle, ये दो टॉगल्स आपको ऑन कर देनी है। ऑन करने के बाद नेक्स्ट काम क्या करना है, दूसरा फोन लेना है। दूसरा फोन लेके आपको जो है इसको जो है हम OTG से कनेक्ट कर लेंगे। OTG वाला जो पार्ट है वो कंप्यूटर को कनेक्ट करना है, मतलब कंप्यूटर फोन को। पीसी से भी कर सकते हो, प्रोसेस सेम है, बट आपके पास पीसी होगा कि नहीं होगा इसलिए मैं दूसरे फोन से करके बता रहा हूँ। आपको बबजेगर एप्लीकेशन डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है अपने दूसरे फोन के ऊपर, जो हम कंप्यूटर फोन यूज करेंगे, ठीक है। तो ये देखो मेरे ये हाथ में जो है एक फोन है, ये इसके अंदर मैंने बबजेगर एप्लीकेशन इंस्टॉल करके रखा है और OTG वाला पार्ट इसको मैंने कनेक्ट करा। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप, यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हो फोन कनेक्ट कर लिया वायर से। उसके बाद यहाँ पे हम जो है रीबूट बूटलोडर पे टैप कर रहे हैं, बट ये रीबूट नहीं हो रहा है। जैसे कि आप देख सकते हो ब्लैक स्क्रीन, मतलब ब्लैंक स्क्रीन हो रहा है। और वहां पर हमारा जो फोन है, यहाँ पर एक्चुअली आपको जब आप कनेक्ट करोगे अपने फोन को तो यहाँ पर शो करता है, दो पॉपअप्स आते हैं, डब्बे आते हैं यहाँ पर। जब आप कनेक्ट करोगे तो उन बॉक्सेस पे टिक करके आपको अलाउ ओके करोगे तब आपका फोन कनेक्ट होगा। पर मेरे केस में जो है ये डब्बे आ चुके थे और मैंने ऑलरेडी टेस्ट कर चुका था, बट अभी मैं फिर से कनेक्ट करने जा रहा हूँ तो ये हो नहीं रहा है। ठीक है, कनेक्टेड है बट शो नहीं कर रहा है। तो अब क्या करें, इस बार ओटीजी को निकाल के लगा के कर रहा हूं मैं ट्राई, बट नहीं हो रहा है। ठीक है, तो चलो नहीं हो रहा है तो कोई बात नहीं, हम एक काम करते हैं, हमारे फोन को हम मैन्युअली बूट कर लेते हैं कस्टम सॉरी फास्ट बूट के ऊपर। ओके, तो यहाँ पर मैं एक काम करके देखता हूँ, मे बी ये हो जाए, क्योंकि कभी-कभी इंटरनेट मैं ऑफ करके रखता हूँ तो कभी-कभी जो है वो बबजेकर एप्लीकेशन ठीक से काम नहीं करता है। अगर आपका बबजेकर एप्लीकेशन ठीक से काम नहीं कर रहा है, इश्यूज आ रहे हैं, तो इश्यूज को कैसे फिक्स करना है उससे रिगार्डिंग मैंने वीडियो ऑलरेडी बना रखा है, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। एनीवे ये मैं यहाँ पर कर रहा हूँ बट ये शो नहीं कर रहा है एडीबी में। ठीक है, तो एडीबी में शो नहीं कर रहा है तो कोई बात नहीं, हम इसको फास्ट बूट में कनेक्ट करके ट्राई करते हैं, फास्ट बूट में हो जाएगा। वैसे पीसी से तो पीसी से तो कोई दिक्कत नहीं होगी, बट चलो फास्ट बूट में ले जाना है आपके Xiaomi Mi A1 को, तो क्या करोगे, रीबूट पे आपको रिस्टार्ट पे क्लिक करना है। रिस्टार्ट पे क्लिक करके वॉल्यूम डाउन बटन प्रेस करके रखना है जब तक यहाँ पर मी बनी लोगो नहीं आता है। तो ये मी बनी लोगो आने के बाद आपको वॉल्यूम डाउन की छोड़ देना है। ओके, तो अभी देखते हैं कनेक्ट हुआ है कि नहीं। हमारा ओटीजी यूएसबी केबल सब कनेक्टेड है। ठीक है, यहाँ पे बिजली के आइकन पे है। उसके बाद ये जो ब्लू कलर का बटन है इस पे मैं टैप करता हूँ, ऐड आ गया। शिट, मैं एक काम करता हूँ, इसके एड्स एक बार जो है यहाँ पे इंटरनेट ब्लॉक कर देता हूँ, वरना ये एड से ही परेशान कर देगा हमें। तो यहाँ पर देखो डिवाइस कनेक्टेड बोल रहा है नीचे। ओके, अब यहाँ पर मैं कमांड देता हूँ फास्ट बूट स्पेस और डिवाइसेस, उसके बाद यहाँ पर बटन पे टैप करूंगा, शो नहीं हो रहा है यहाँ पर। एनीवे शो नहीं हो रहा है, मैं सीधा भी कमांड के ऊपर ले जाता हूँ, कनेक्ट हो चुका है but fast boot device show नहीं कर रहा है, तो कोई बात नहीं। हम यहाँ पे जो है अनलॉक कमांड करेंगे बूट लोडर का, fast boot space OEM space unlock. उसके बाद मैं हिट इस हिट करूंगा तो bootloader unlock हो चुका है। ठीक है, बटन पे टैप करने के बाद bootloader unlock होने के बाद जैसे कि आप देख सकते हो राइट साइड में मेरा Mi A1 जो है उसका bootloader unlock हो चुका है, नीचे बोल रहा है वहां पे अगर ध्यान से देखोगे तो bootloader unlock होने के बाद जो है यहाँ पे आप लेफ्ट में भी देख सकते हो फिनिश टोटल टाइम लिखा हुआ है और राइट साइड में नीचे bootloader unlock का वो छोटा सा ताला खुल चुका है। इरेज हो रहा है हमारा Xiaomi Mi A1, क्योंकि जब bootloader unlock करते हैं तो हमारा Xiaomi Mi A1 जो है इरेज होगा, क्योंकि कोई भी फोन का bootloader आप अनलॉक करने जाओगे उसके बाद वो पूरा वाइप डेटा यानी फॉर्मेट डेटा यानी फैक्ट्री रीसेट हो जाएगा। ठीक है, तो हमेशा याद रखिए अपना इंपॉर्टेंट डेटा का बैकअप लेना ये सब करने से पहले। ओके ओके गाइस, बढ़ते हैं अभी नेक्स्ट स्टेप के ऊपर। नेक्स्ट स्टेप आपको क्या करना है, जो इंपॉर्टेंट फाइल्स है उसको डाउनलोड करके रख लेना है। एक इंपॉर्टेंट फाइल जो कि डाउनलोड करके आपको अपने कंप्यूटर फोन में रखना है वो है टी डब्ल्यू आर पी रिकवरी। ठीक है, सारे फाइल्स की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आपको डाउनलोड करना है। उसके बाद जो है हमारा Mi A1 जो है इसको फास्ट बूट में ले जाना है। वॉल्यूम डाउन और पावर की होल्ड करके रखो, या फिर पावर की होल्ड करके रखो, जब स्क्रीन ऑफ होगा वैसे ही वॉल्यूम डाउन पकड़ो, पावर की छोड़ दो और वॉल्यूम डाउन पकड़ के रखोगे फास्ट बूट का लोगो आएगा। उसके बाद आप फोन को साइड में रख दो, फोन को एक बार ओटीजी निकाल के फिर से लगा दो, तो यहाँ पे शो करेगा नीचे devices connected. Okay, blue button पे टैप करो, ब्लू बटन पे टैप करके यहाँ पे अभी हमें कस्टम रिकवरी फ्लैश करनी है। कमांड दो, fast boot space flash space recovery space देना है। उसके बाद ये ऊपर क्लिक करो यहाँ पे और उसके बाद यहाँ पे रिकवरी इमेज सिलेक्ट करनी है, जहाँ पे भी डाउनलोड करा था डाउनलोड फोल्डर या फिर बाहर रखा होगा उस पर सिंपली टैप करो। ओके, तो यहाँ पे मैं सिंपली उसको टैप कर देता हूँ, उसके बाद सिलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद प्ले बटन पे हम टैप करेंगे, फ्लैश हो जाना चाहिए। फेल हो गया है क्योंकि यहाँ पर मैंने रॉन्ग कमांड दी है, तो कमांड चेंज करनी है, fast boot space boot space. उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, ध्यान से देखो, फास्ट बूट लिखा, स्पेस दिया, बूट दिया, फिर उसके बाद स्पेस दोगे, फिर ऊपर यहाँ पे क्लिक करोगे और यहाँ पे रिकवरी IMG सिलेक्ट करके प्ले बटन पे टैप करोगे, फ्लैश हो जाएगा। फ्लैश होने के बाद आपका फोन जो है ऑटोमेटिकली रीबूट हो जाएगा TWRP के ऊपर, जैसे कि ये देख पा रहे हो राइट साइड में। ओके, तो कमांड में थोड़ा चेंजेस है, मेरे को आदत है वो फर्स्ट वाली कमांड इसलिए मैंने वो दी, बट इसके लिए डिफरेंट कमांड है, याद रखो। ओके, तो यहाँ पर हम आ जाते हैं और इस पर कैंसिल करेंगे। उसके बाद यहाँ पर बॉक्स पे टिक करेंगे, स्वाइप करेंगे यहाँ पे। ओके, उसके बाद यहाँ पे सेटिंग्स में चलता हूँ और इसका ब्राइटनेस जो है वो एडजस्ट कर लेता हूँ। ठीक है, ब्राइटनेस कम कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखे। तो चलो यहाँ पर सब कुछ एडजस्ट हो चुका है। अब हम बढ़ने वाले हैं फ्लैशिंग गाइड के ऊपर। तो यहाँ पर सबसे पहला स्टेप क्या करना है, ध्यान से देखो, आपको यहाँ पे एडवांस पे क्लिक करना है। ओके, उसके बाद सबसे नीचे चलना है और यहाँ पर जो है मैनेजर करके लिखा है, देखो सबसे नीचे। ठीक है, तो ये मैनेजर पे क्लिक करोगे, एक बार यहाँ पर आपको करना है स्वाइप। अब यहाँ पर जो है इनेबल ट्रेबल करना है आपको, इनेबल ट्रेबल पे क्लिक करोगे, यहाँ पे लिखोगे YES, then right button पे टिक करोगे। उसके बाद यहाँ पे प्रोसेस होगा, वेट करो, थोड़ा सा टाइम लगता है। मैं वीडियो को थोड़ा सा फॉरवर्ड कर देता हूँ ताकि आपको जल्दी जल्दी स्टेप्स दिखा सकूं। तो यहाँ पर जो है ये प्रोसेस जो है कंप्लीट हो चुका है। अब नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, बैक आ जाओगे, मेन होम पे आऊंगा। होम पे आने के बाद नेक्स्ट स्टेप यहाँ पर हमें कनेक्ट करना है OTG, मतलब पेन ड्राइव। जो भी फाइल्स है वो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जो बोल रहा हूँ वो डाउनलोड करके रखो। ओके, उसके बाद आपको माउंट पे आना है, ये OTG के बॉक्स पे टिप करना है, मतलब माउंट करना है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप यहाँ पे इंस्टॉल पे आओगे। ठीक है, इंस्टॉल पे आके यहाँ पे सिलेक्ट स्टोरेज OTG select करोगे, ओके करा। उसके बाद हम चलते हैं उस फोल्डर के अंदर जहाँ पे मैंने सारे फाइल्स डाउनलोड करी है। ये देखो फाइल्स पूरे डाउनलोड करी है, सारे फाइल्स की लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो यहाँ पर ये जो आ, ये वाला जो जिप है इसको फ्लैश कर देना है आपको। ठीक है, जिग्नस वाली जिप है, इसको आपको फ्लैश कर देना है। ठीक है, मैंने प्रोनाउंस रॉन्ग कराऊंगा तो सॉरी। ठीक है, तो ये जो फाइल है जिग्नस वाली, इसको आपको फ्लैश करके वेट करना है। तो ये जैसे ही कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आपको बताऊंगा क्या करना है। ओके, ये कंप्लीट हो चुका है, जिग्नस वाली जिप जो है वो फ्लैश हो चुकी है। अब नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, अब आपको आना है बैक। ठीक है, बैक आने के बाद रिबूट पे आओगे और आपको करना है रिकवरी पे सिलेक्ट। बस स्वाइप करो यहाँ पर, कोई दिक्कत नहीं। स्वाइप करने के बाद ये फिर से रिबूट होगा हमारे रिकवरी के ऊपर, थोड़ा सा टाइम लगेगा। ठीक है, तो वेट करो।
ओके गाइस, फिर से यहाँ पर हमारी टी डब्ल्यू आर पी खुल चुकी है। बॉक्स पे टिक करना है, स्वाइप करना है। ओके, स्वाइप करने के बाद अभी नेक्स्ट आएंगे वाइप के ऊपर, एडवांस वाइप के ऊपर। यहाँ पे जो बॉक्सेस है उनको टिक करना है, जैसे कि डेल्विक कार्ड कैचे, सिस्टम, वेंडर और डेटा। इन सारे बॉक्सेस को आपको टिक करके स्वाइप करना है। ठीक है, स्वाइप करने के बाद यहाँ पर ये स्वाइप कंप्लीट होगा। अब किसी किसी के केस में स्वाइप नहीं होता है, एरर आ जाता है, तो उन लोगों को क्या करना है ध्यान से सुनो। बैक आ जाओगे पूरा। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको चलना है वाइप के ऊपर, फॉर्मेट डेटा के ऊपर आओगे, यहाँ पे लिखोगे Y E S, then right button पे टिक करोगे। फॉर्मेट डेटा होने के बाद अब वाइप प्रॉपरली होगा, अभी एरर नहीं आएगा। अगर आपको आ रहा था तो ये क्या करो, ठीक है, तो मेरे केस में तो नहीं आया ना, लेकिन फिर भी दिखाने के लिए करा आपको। फिर वाइप पे आओगे, एडवांस वाइप पे आओगे, Dalvik cache, system, vendor, data tick करा, स्वाइप करा, बैक आ जाना है अभी। अब नेक्स्ट स्टेप ध्यान से देखो क्या करना है, आपको आना है बैकअप के ऊपर, और बैकअप के ऊपर आके यहाँ पर आपको तीन बॉक्सेस टिक करके तीन पार्टीशंस का बैकअप लेना है, परसिस्ट, मॉडेम और ई एफ एस। और इसका स्टोरेज सिलेक्ट करोगे बैकअप का अपने ओ टी जी या पेन ड्राइव या फिर जो भी बोलो हमारा एस डी कार्ड वगैरह, स्टोरेज वो सिलेक्ट करके स्वाइप करके इसका बैकअप बनाओगे, ठीक है। और उससे पहले बैकअप बनाने से पहले इनेबल कंप्रेशन ये वाला ऑन कर देना। कंप्रेशन ऑन करने के बाद जो है कंप्रेस वाला ऑप्शन ऑन करने के बाद आप बैकअप बना के रखना, क्योंकि ये I M E I वगैरह सब कुछ इंपॉर्टेंट डेटा बैकअप रहता है, उसमें सेव रहेगा, सेफ रहेगा। उसके बाद इंस्टॉल पे आके आपको सबसे पहले डर्फी स्टोरेज की रोम सिलेक्ट करके स्वाइप करनी है। ओके, तो यहाँ पे फ्लैशिंग जो है वो स्टार्ट हो चुका है। हम वेट करते हैं। वीडियो को मैं करता हूँ थोड़ा सा फॉरवर्ड ताकि आपको जल्दी जल्दी नेक्स्ट स्टेप्स शो कर सकूं। याद रखना जो मैंने बैकअप बनाने के लिए बोला था वो बैकअप बनाना, उसमें I M E I या फिर आपका जो भी एड्रेस वगैरह जो होता है इंपॉर्टेंट, वो सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन उसके अंदर होती है। अगर वो मिस हो गई तो आपका मोबाइल डेटा नेटवर्क वगैरह नहीं आएगा, तो वो सारे पार्टीशंस का बैकअप बना के रखो। हो गया, यहाँ पर रोम सक्सेसफुली फ्लैश हो गई हमारी। अब बैक आ जाएंगे, अब वाइप पे आएंगे, फॉर्मेट डेटा पे आके वाई एस लिखेंगे, राइट बटन पे टैप करेंगे, उसके बाद हम सिंपली रीबूट कर सकते हैं without any issue. Okay done. यहाँ पे रीबूट सिस्टम पे टैप करूंगा। अब फर्स्ट टाइम बूट होने में थोड़ा सा टाइम लगता है, वेट करेंगे। ओटीजी जो पेन ड्राइव है उसको हटा देना है और वेट करते हैं यहाँ पे फोन बूट होने तक के। तो वीडियो को मैं थोड़ा सा और फॉरवर्ड करता हूं ताकि आपको जल्दी जल्दी स्टेप्स दिखा सकूं। जो रॉ में बूट हो चुका है, सेटअप भी कंप्लीट कर लेता हूं फटाफट, ठीक है। तो यहाँ पर Android 16, मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, जैसे कि आप देख ही पा रहे हो Android 16 आ चुका है हमारे डिवाइस के ऊपर। तो चलो रोम के बारे में थोड़ा सा बात करता हूँ, मतलब यहाँ पर क्या क्या फीचर्स और बैंकिंग एप्लीकेशंस चलेंगी या नहीं चलेगी उसके बारे में आपको बताता हूँ। तो देखो यहाँ पर जो है Android 16 पे रन कर रहा है, कॉल रिकॉर्डिंग का वगैरह सपोर्ट यहाँ पे देखने को मिल जाएगा आपको। बाकी नोटिफिकेशन पैनल भी बहुत अच्छा दिख रहा है और स्मूथनेस बिल्कुल मक्खन है। और यहाँ पर एडवांस रिकवरी में वगैरह भी बूट कर सकते हो, वॉल्यूम पैनल्स वगैरह देखो, सब कुछ Android 16 के फीचर्स आ चुके हैं, बहुत ही बढ़िया लग रहा है, कमाल दिख रहा है पूरा फोन।
ठीक है, बिल्कुल नया नवेला हो चुका है। अब उसके बाद हम बात करते हैं बैंकिंग ऐप्स का क्या फंडा है, वो चीज़ मैं आपको समझाना चाहता हूँ। यहाँ पे जो फीचर्स है वो बहुत तगड़े हैं, बहुत ज़्यादा है, वो देख सकते हो बाद में। एक एप्लीकेशन डाउनलोड करके इंस्टॉल करो जिसका नाम है play integrity API checker, play store में मिलेगा, डाउनलोड कर लेना। उसके बाद ये जो चेक्स दिख रहे हो ना, वो तीनों जो है आपके पास चाहिए, ग्रीन चेक्स चाहिए। अगर वो नहीं होंगे तो यहाँ पर जो है आप देख सकते हो प्ले स्टोर के अंदर, अ, सेटिंग्स में जाके यहाँ पर अगर आप देखोगे डिवाइस जो है नॉट सर्टिफाइड लिखा रहेगा। देखो यहाँ पे नॉट सर्टिफाइड है, डिवाइस सर्टिफिकेशन इशू बोल रहा है, तो हमारा फोन सर्टिफाइड नहीं है, मतलब यहाँ पे बैंकिंग ऐप्स नहीं चलेंगे। जैसे ये तीनों चेक्स जो है ग्रीन होने चाहिए, दो भी ग्रीन रहेंगे तो भी चलेंगे, ऊपर दो, पर दोनों भी नहीं है तो फिर क्या है, तो इनको आपको ग्रीन करना पड़ेगा। वो कैसे करोगे, आपको जो है एक शॉर्ट वीडियो मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उस शॉर्ट को देखो, एक फाइल ऐड करनी है यहाँ पर सिंपली, उसके बाद आपका जो है वो सारे ग्रीन चेक्स हो जाएंगे। ऊपर के दो ग्रीन चेक्स हुए तो भी सफिशिएंट है, पूरे ग्रीन चेक्स की जरूरत नहीं है। तीसरा नहीं रहेगा तो भी ग्रीन चेक चलेगा। इसके बाद ही आपके बैंकिंग ऐप्स या फिर सा-, जो बाकी ऐप्स है चलेंगे। तो आपको वो जो है चेक्स ग्रीन करने पड़ेंगे, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके देख सकते हो। बाकी पूरी रोम अच्छी है, बढ़िया चल रही है। वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाओ। और भी तगड़े अपडेट्स आपको बहुत सारे रूटिंग और रोम बूटिंग से मिलती रहेंगी, ठीक है। और नीचे हाइप का बटन है, उसको भी दबा देना, सपोर्ट दिखाओ अपना। मिलते हैं अगले वीडियो में। Love you guys, good bye, take care.